अवध स्टडी सेंटर महबूबगंज में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। पिछले वीडियो में आपने करणी के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट और अच्छे अच्छे क्वेश्चन के बारे में देखा। आज उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए इस वीडियो में भी करणी के कुछ अच्छे क्वेश्चन के बारे में आप स्टडी करेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ देखिए एक क्वेश्चन लिखा है one upon twelve minus root one upon one forty, one upon eight minus root sixty minus two upon ten plus root eighty four. तो इसको सॉल्व करने के पहले कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। जैसे अगर दिया है वन अपान ये five plus two root six या one upon five plus twenty four, ये दोनों ही चीज़ें एक ही हैं। यहाँ अगर ट्वेंटी फोर है तो इसको हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे कि चार से भाग देते थे, तो चार से इसको भाग देते थे कितना हो जाता था, छः आ जाता था। लेकिन यहाँ पहले ही छः लिखा है, अगर यहाँ टू लगा है तो इसको भाग देने की चार से ज़रूरत नहीं है, और अगर यहाँ टू नहीं लगा है तो चार से भाग देकर देखेंगे। और फिर इसका फैक्टर करते थे, फैक्टर इसका दो गुणनखंड अभाज्य गुणनखंड करते थे तो इसका आएगा तीन और दो। ऐसा गुणनखंड करते थे कि गुणा करने पर छः आए और जोड़ देने पर पाँच आ जाए। तो यही दोनों गुणनखंड जो आता था यही समझ लो आंसर होता था। इसका आंसर हो जाता था थ्री प्लस टू, जो साइन यहाँ रहता था वो साइन यहाँ, और जो ये ये दोनों गुणनखंड यही इसको ऐड किया जाता था। अगर इस पर रूट लगा होता तो यहाँ हम लोग रूट लगा देते थे, अगर रूट नहीं लगा है तो कुछ नहीं करना है, बस ऐसे ही इसको सॉल्व कर लेंगे, आ जाएगा फाइव। तो ये कुछ हुआ। फिर इसके बाद अगर ऐसे दिया है a equal to five plus two root six, यहाँ अगर ये चीज़ दिया है या दिया है फाइव प्लस ट्वेंटी फोर और हमको निकालना है वन अपान ए, तो अगर इन दोनों को हम स्क्वायर करें तो देख रहे हैं फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव और इसका स्क्वायर करेंगे तो आएगा ट्वेंटी फोर। इन दोनों का अंतर देख रहे हैं तो एक आ रहा। अगर ये दो संख्याएं ऐसी हैं जिसका स्क्वायर करके माइनस करने पर एक आता है तो वन अपान ए का आंसर हो जाएगा five minus two root six. Means केवल साइन चेंज होगा। ए बराबर इतना दिया है तो वन अपान ए पूछ रहा है तो केवल साइन चेंज हो जाएगा। कब? जब इन दोनों के बीच का अंतर एक आए, स्क्वायर करके घटाने पर आंसर एक आए।
तो ये हुआ कुछ कॉन्सेप्ट। अब चलिए आगे क्वेश्चन देखिए। और ये भी आप लोग जाने रहिए, ए माइनस बी और ए प्लस बी ये बराबर होता है A square minus B square. तो इसको भी ध्यान रखिएगा, इसका भी यूज होगा। तो यहाँ आप देखिए ये दिया है, अब यहाँ देखिए रूट में दिया है तो इसको क्या करेंगे, चार से भाग दे देंगे। तो इसको चार से भाग देंगे, देखिए कितना आता है, चार तिया बारह, चार पंचे बीस, पैंतीस आया। इसके दो अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो एक आएगा सात, एक आएगा पाँच, सात पचे पैंतीस। दोनों को गुणा करने पर पैंतीस आ रहा है, जोड़ने पर बारह आ रहा है। तो ये हो गया हमारा आंसर। मतलब इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, one upon seven minus five. और देखिए ऊपर रूट लगा है तो हम रूट लगाएंगे। नेक्स्ट यहाँ माइनस का साइन लगाएंगे। यहाँ देखिए इसको चार से भाग देंगे तो ये आएगा पंद्रह। इसके दो अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो ये आ गया पाँच और तीन, और दोनों को जोड़ने पर देखिए आठ आ रहा है, गुणा करने पर पंद्रह। अब इसको भी ऐसे लिख लेते हैं, देखिए ऊपर लिखा है वन अपान फाइव और यहाँ माइनस का साइन है तो यहाँ माइनस लगा देते हैं, थ्री, रूट लगा है ऊपर तो रूट लगा देते हैं, फिर माइनस, यहाँ टू लिखा है टू लिखते हैं, यहाँ भी यही करते हैं, इसको चार से भाग देते हैं तो यह आएगा इक्कीस, इक्कीस के दो गुणनखंड करते हैं तो आएगा सात और तीन, सात और तीन को जोड़ते हैं दस आएगा और गुणा करने पर इक्कीस, तो ये हो गया हमारा सात और तीन। यहाँ देखिए प्लस का साइन लगा है तो प्लस लगाएंगे, ऊपर रूट लगा है तो रूट लगा देंगे। इस तरह से ये इतना काम हो गया। अब आगे चलते हैं। हम लोग जानते हैं ऐसा क्वेश्चन दिया रहे तो उसका परिमेयीकरण कर दिया जाता है, मतलब नीचे उसी नंबर से और ऊपर उसी नंबर से गुणा कर दिया जाता है, केवल साइन चेंज करके। तो देखिए यहाँ सात root seven plus root five, इसका साइन चेंज करके ऊपर गुणा कर दिए। यहाँ एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर इसके बाद ये तो ऑलरेडी लिखा है और इसमें भी इसी नंबर से हम गुणा कर देते हैं, सात प्लस पाँच, जिस नंबर से ऊपर करेंगे उसी नंबर से नीचे, माइनस, यहाँ भी वन है, यहाँ भी देखिए साइन चेंज कर कर ऊपर नीचे गुणा करते हैं तो ये हो जाएगा फाइव माइनस रूट थ्री, ये तो लिखा ही है। अब ऊपर नीचे गुणा करते हैं, फाइव माइनस थ्री और इसी नंबर से नीचे भी फाइव माइनस थ्री, ये प्लस रहेगा, सॉरी, साइन चेंज हो जाता है, नीचे वाला साइन ऊपर चेंज हो जाता है। जब गुणा करते हैं तो इस साइन, ये जो साइन रहेगा इसका साइन चेंज करके ऊपर नीचे गुणा करते हैं। यहाँ भी है टू अपान, ये तो पहले ऐसे ही लिख लेते हैं और इसके बाद यहाँ गुणा करते हैं साइन चेंज करके सेवन माइनस रूट थ्री, तो सेवन रूट सेवन और माइनस रूट थ्री, ये इतना हो गया। अब चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो इसका एक से गुणा करेंगे तो वही रह जाएगा, कोई इफेक्ट तो पड़ेगा नहीं। तो इस तरह से आ गया root seven plus root five by, अब देखिए ये फार्मूला बन रहा है A minus B A plus B. अभी हम बताए A minus B A plus B अगर है तो ए माइनस बी और ए प्लस बी अगर है तो इसको हम लिखते हैं A square minus B square, ये फार्मूला है। तो यहाँ भी इसका यूज हम करते हैं। तो देखते हैं A square A minus B A plus B है ही, तो ए स्क्वायर करेंगे क्या हो जाएगा root seven square, root seven square करेंगे तो क्या आएगा सेवन माइनस, ऐसे बी स्क्वायर करेंगे तो बी स्क्वायर मतलब root five square, root five square करेंगे तो फाइव आएगा। यहाँ देखिए यहाँ भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, एक से मल्टीपल करेंगे तो ये हो गया रूट फाइव। और देखिए यहाँ साइन लगा है माइनस का, तो ब्रैकेट खुलेगा तो दोनों माइनस हो जाएंगे। अभी ऐसे रहने देते हैं रूट थ्री बटा, यहाँ भी देखिए A minus B A plus B का फार्मूला बन रहा है, तो यहाँ भी वही होगा, ए स्क्वायर मीन्स फाइव हो जाएगा और B square means root three square, root three square करेंगे तो थ्री हो गया। चलिए आगे आते हैं, यहाँ देखिए ये दिया है टू आगे है, टू से गुणा कर लेते हैं तो टू सेवन जा टू रूट सेवन हो गया माइनस टू रूट थ्री, तो इसको रहने देते हैं, अभी दो नहीं लिखते हैं, दो अभी बाहर ही रहने देते हैं। चलिए अब यहाँ भी वही फार्मूला बन रहा है A plus B A minus B, तो ए स्क्वायर होगा root seven square means seven हो गया और minus root three square means हो गया थ्री। चलिए आगे अब देखते हैं, यहाँ हो गया root seven plus root five by two minus root five plus, अब देखिए यहाँ हम ब्रैकेट खोल देते हैं तो ये हो गया रूट थ्री।
और यहाँ भी आया हमारा टू। फिर इसके बाद ये देखिए यहाँ भी हम ब्रैकेट ओपन कर देते हैं तो ये पहले कैंसिल कर लेते हैं। टू ऐसे ही अभी रहने देते हैं। Root seven minus root three by यहाँ आ गया फोर, टू टू जा फोर, यहाँ टू आ गया। अब देखिए सबका एलसीएम बराबर आ रहा है, तो सभी का हम एलसीएम बराबर आ रहा है, वैसे अब लिख देते हैं एलसीएम सभी का टू आ गया। यहाँ हो गया root seven plus root five minus root five minus root three minus यहाँ देखिए आ गया root seven plus root three और सभी का एलसीएम टू आया है। अब देखिए ये माइनस और ये माइनस कैंसिल हो गया, ये माइनस ये प्लस ये माइनस कैंसिल और ये माइनस ये प्लस कैंसिल, इस तरह से आ गया जीरो बटा दो, मतलब आ गया आंसर जीरो।